आईएएस का फ़र्ज़ी लेटर बनाकर इंदौर को बदनाम करने का भांडा फोड़। जी हाँ, सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए इंसान कुछ भी कर गुजरता है। ऐसा ही कुछ किया भोपाल के कथित आरटीआई एक्टिविस्ट ने। इंदौर शहर और प्रशासन को बदनाम करने के लिए उसने एक षड्यंत्र रचा। दरअसल मामला कुछ इस प्रकार है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एडिशनल सेक्रेटरी एग्रीकल्चर डॉक्टर अभिलाक्ष लेखी के फर्जी लेटर हेड से एक लेटर इंदौर एडीएम अभय बेडेकर को जारी हुआ। इस लेटर से इंदौर में कोविड 19 को लेकर अनियमितता और भ्रष्टाचार की बात करते हुए एक प्राइवेट कंप्लेन भी कोर्ट में लगा दी गई। यह पूरा खेल भोपाल से रचा एक कथित आरटीआई एक्टिविस्ट द्वारा। लेकिन इस षड्यंत्र का भांडा तब फूट गया जब इंदौर जिला प्रशासन ने सीनियर आईएएस और एडिशनल सेक्रेटरी डॉक्टर अभिलाक्ष लेखी से क्रॉस चेक कर लिया। उनसे पूछ लिया कि क्या आपके द्वारा इस तरह का लेटर इंदौर जिला प्रशासन को लिखा गया है। इसके बाद षड्यंत्र का भांडा फोड़ हो गया। जिला प्रशासन ने अब इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का निर्णय लिया है।
कोर्ट ने अपने आदेश में ये कहा है कि जो चिट्ठी लिखी गई, जो चिट्ठी पर रिलाई किया गया अजय दुबे के द्वारा, वो एक फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट था, जो कि एक बहुत ही गंभीर क्राइम है। और साथ ही कोर्ट ने कहा कि इंदौर एडमिनिस्ट्रेशन ने बहुत अच्छा काम किया और उसकी तारीफ़ करने के बजाय या इतने लोगों ने जो मेडिकल वॉरियर्स थे जिन्होंने अपनी जान दी, उनके बारे में कुछ अच्छा कहने के बजाय ऐसी चीप पब्लिसिटी के लिए अजय दुबे ने ये पिटीशन लगाई है। उन्होंने उसके ये भी कहा है कि उन्होंने कोई भी काम कभी कोविड के लिए नहीं किया अजय दुबे ने, और उन्होंने कोर्ट ने कहा कि जिस तरह से अजय दुबे ने कोर्ट के प्रोसेस का ग्रॉस मिसयूज़ किया है, उसको, उसकी भत्सरना की जानी चाहिए, उसको डेप्रिकेट किया जाना चाहिए, और उन्होंने पिटीशन को डिसमिस किया।
Bureau report, Xpose Today, Bhopal.